कॉंग्रेस विधायक पूर्वमंत्री उमंग सिंगार ने कहा कि कॉंग्रेस ने अपनी हार की समिक्षा के साथ लोगसभा चुनाव की तयारी शुरू कर दी है। उन्होंने कहा चुनोतियों से लड़ना मेरा काम है और मैं चुनोतियों से लड़ता रहूँगा। पूर्वमंत्री कॉंग्रेस विधायक उमंग सिंगार ने कहा कि आने वाले समय में लोगसभा की चुनाव है और चुनाव को लेकर कॉंग्रेसने तयार्यान शुरू कर दी है। प्रदेश के साथ साथ अब केंदर में भी हार की समिक्षा की जारी है। उमंग सिंगहा ने प्रदेश अध्यक्ष बनने के सवाल पर कहा कि मैं पार्टी की कारिकरता के रूप में काम करता हूँ ये बात राहूल गांधी भी जानते हैं चुनोतियों से लड़ना मेरा काम है और मैं चुनोतियों से लड़ता रहूँगा देखे अब चुके अब आने वाला समय लोकसभा चुनाओ का है और तुरे पार्टी हाईकमान इस पर मंतन चिंतन कर रहा है कि हार की समीक्षा के साथ हमें कैसे लोकसभा की तयारी करना है उसी तांतम में मैं दिल्ली में बेटके रखी गई है तो आने वाले समय में आपको कॉ अज़ी हमिश्आ काम करां तो खता हूं तो कभी आज तक मैंने सब लोग हँ जाANTां कि था सो सबनाभमें नहीं एक पारिवार के अगर कि अपस मेंसे सब लोगं मैं पड़ी बात नहीं है और चुक्कि आप चुनाओक आने वाले लोकसभा है एकstars माहा संग्राम है उसके लिए तैयारी क्या वाशकता है और सब को पार्टी के कार करता होगा मनोबल उचा करनी क्या हो सकता है उसी तांतम में मेरे आप देख रहे हैं डखल न्यूज